आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कल बृहस्पतिवार को यानी एक्सपायरी वाले दिन, वीकली एक्सपायरी वाले दिन निफ्टी बैंकनिफ्टी किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं 18 अगस्त को, और टारगेट एंट्री स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करने वाले। तो वीडियो को अंत तक देखना ताकि आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ जाए और कुछ नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, ट्रेडिंग व्यू के एप्लीकेशन है और 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट रहता है। लास्ट टाइम दोस्तों हमने डिस्कस किया था अगर मार्केट ओपन होने के बाद एक बार भी नीचे प्राइस सेक्शन बनाएगी तभी हम बियरिश होंगे, पुट साइड जाएंगे। अगर नीचे कोई बुलिश कैंडल बन गई जैसे ये बनी थी तो हम बुलिश हो जाएंगे। और ये अपडेट दोस्तों मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ टेलीग्राम पे। ये देखिए टुडे का यानी कि आज का है, सोलह सत्रह अगस्त का है ये ये पिछले सोलह अगस्त के मैसेज थे जो कल की वीडियो थी। ये आज का मैसेज आपको ये दिखेगा। देखिए नौ बज के चार मिनट पे यानी कि मार्केट खुलने से पहले मैंने आपको बोला दोस्तों आज मार्केट तकरीबन फ्लैट ओपन हो सकती है, अगर नीचे एक बार भी प्राइस एक्शन बना तो ही प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, वरना दोपहर तक मार्केट बुलिश लग रही है। आज मार्केट निफ्टी बैंकनिफ्टी के रास्ते अलग अलग हो सकते हैं। कारण मैंने कल आपको वीडियो में बताया था कि निफ्टी में ज़्यादा स्पेस दिख रहा है, बैंक निफ्टी में ए, कम स्पेस दिख रहा है। आप जाके वीडियो चेक कर सकते हो, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। आज आपको दोनों साइड मौका मिल सकता है। शुरुआत में मार्केट बुलिश हो सकती है, दोपहर बाद प्रॉफिट बुकिंग ही हमने सोचे थे लेकिन इतनी खास प्रॉफिट बुकिंग आई नहीं। तो ये दोस्तों अपडेट मैंने आपको टेलीग्राम पे मार्केट खुलने से पहले ही दे दिया था, मार्केट के साथ मिलाकर देख लीजिए, तकरीबन तकरीबन आपको सेम ही मिलेगा। इसलिए बोलता हूँ टेलीग्राम पे आपको करंट की सिचुएशन का पता लगता है जब मार्केट चल रही होती है। पहले दिन हम क्या करते हैं, हम लेवल्स को देखते हैं, अगर इस लेवल से ऊपर जाती है तो ही बाइंग मोमेंटम आ सकता है, इस लेवल से नीचे आती तो ही हम पुट साइड जाएंगे। लेकिन करंट सिचुएशन का आपको टेलीग्राम पे मैं अपडेट देता रहता हूं, इसलिए आप टेलीग्राम पे जरूर फॉलो कर सकते हो। चलिए कल क्या हो सकता है एक्सपायरी वाले दिन। दोस्तों हर बार हम सोचते हैं कि एक्सपायरी वाले दिन एक अच्छा मोमेंटम हम कैप्चर करें और अच्छा मोमेंटम की हम आस रखते हैं कि बड़ा मोमेंटम आए, तो कल हम कैसे मार्केट को हैंडल कर सकते हैं। देखिए समझने की यहाँ पे क्या ज़रूरत है। मान लीजिए बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, फ्लैट ओपन हुई, फ्लैट ओपन होने के बाद इसको क्रॉस करती है, इस हाई को क्रॉस करती है, उनतालीस हज़ार पाँच सौ के लेवल को क्रॉस किया। अगर डायरेक्ट क्रॉस करे तो आपको रीटेस्ट करने का वेट करना है, ठीक है, डायरेक्ट क्रॉस करे। अगर मार्केट यहाँ पे ओपन हो गया, टाइम स्पेंड करके अगर इसका ब्रेकआउट देती है तो फिर आपको रीटेस्ट का वेट नहीं करना है। पचास साठ पॉइंट का एसएल डालेंगे, वन is to to हमारा टारगेट होगा, हम कॉल साइड बैठ जाएंगे। पहला टारगेट आपको उनतालीस हज़ार छः सौ, उनतालीस हज़ार सात सौ का मिलने वाला है। इंट्राडे में आपको मोमेंटम देखने को मिल सकता है, क्योंकि काफ़ी ये जो रेसिस्टेंस है दोस्तों ये टेस्ट हो चुका है दो तीन बार, तो अब इसमें इतनी जान बची नहीं है। अगर इसके ऊपर मार्केट निकलेगी तो मार्केट एकदम से ऊपर जा सकती है। क्यों? क्योंकि दोस्तों ज़्यादातर जितने भी ट्रेडर होंगे जो जिन्होंने कॉल शॉर्ट मार रखी है, बहुत सारे जो उनके ना स्टॉप लॉस यहाँ पर मिलेंगे आपको, ठीक है, इस एरिया में आपको उनके स्टॉप लॉस रखे हुए मिलेंगे जो कि हिट होते ही अचानक से बाइंग हैपनिंग हो सकती है। अब मान लीजिए पुट साइड आपको दोस्तों कब जाना है, देखिए ये जो लेवल है, एक बार मैं बॉक्स बना देता हूँ थोड़ा सा, इस लेवल में दोस्तों आपने, आप देखोगे ये वाला जो लेवल है बहुत ज़्यादा देर तक मार्केट ने टाइम स्पेंड किया, ठीक है, प्लस ये जो 50 दिन की मूविंग एवरेज भी है, ठीक है, तो इसके नीचे जब मार्केट आएगी हम तभी पुट साइड जाएंगे। मान लो फ्लैट ओपन हुई, फ्लैट ओपन होने के बाद थोड़ा सा नीचे आई, ये 50 की मूविंग एवरेज को काटा या फिर इसके नीचे पंद्रह, उनतालीस हज़ार तीन सौ के नीचे निकलती है, अगर टाइम स्पेंड करके निकलती है, ब्रेकडाउन देती है, तो 50-60 पॉइंट का एसएल डालेंगे, वन इस टू टू हमारा टारगेट होगा, हम पुट साइड बैठ जाएंगे। लेकिन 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 अगर डायरेक्टली इसको क्रॉस करती है और फिर प्राइ-, तो हम प्राइस एक्शन बनने का वेट करेंगे। जैसे डायरेक्टली क्रॉस किया 39,300 को, फिर हम थोड़ा सा रीटेस्ट होने का वेट करेंगे, रीटेस्ट होने के बाद ही हम नीचे की सोचेंगे। अगर ऐसा होता है रीटेस्ट होती है, दोबारा से नीचे जाती है, मूविंग एवरेज के नीचे एक मिनट पाँच मिनट की कैंडल भी क्लोज कर देती है, तो हम पुट साइड जाएंगे, पचास साठ पॉइंट का एसएल रहेगा, वन इस टू टू हमारा टारगेट हो जाएगा। अगर दोस्तों गैप अप ओपन हो गई मार्केट कल, तो हम क्या कर सकते हैं, देखिए दोस्तों बुलिश इस हफ्ते में प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है। इस चीज़ को मैंने आपको कल भी बोला था, आज फिर से बोल रहा हूँ, प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है इस, इस मई, इस हफ्ते में, चाहे वो कल आओ, चाहे वो इस हफ्ते के लास्ट में आओ या फिर अगले हफ्ते के शुरुआत में आओ, मतलब कुछ दिनों के अंदर प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। तो आपको थोड़ा सा फूक फूक कर कदम रखना होगा। जैसे मार्केट अगर गैप अप ओपन होती है उनतालीस छः सौ के ऊपर, सात सौ के ऊपर, तो आपको वेट कर जाना है 15 से 30 मिनट का। कैंडल बनने दीजिए। अगर बुलिश कैंडल बनी इस टाइप की, कोई बुलिश कैंडल बनती है, तो हम क्या करेंगे, इसका ऊपर क्रॉस करने का वेट करेंगे। जैसे बुलिश कैंडल में दूसरी कैंडल यहाँ पे बनी, या तो टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट दे, या फिर ब्रेकआउट दे के थोड़ा सा रीटेस्ट करके वापस ऊपर जाए। तो हम क्या करेंगे, 50-60 पॉइंट का एसएल डालेंगे और टारगेट केवल 70-80 पॉइंट का ही रखेंगे। स्टॉप लॉस चाहे आप दिन का लो डाल लेना, बीस तीस चालीस पॉइंट का डाल लेना, 30 या 40 पॉइंट का, लेकिन टारगेट भी आपका छोटा रहने वाला है, क्योंकि अचानक से मार्केट ने अच्छा मोमेंटम दे दिया है। लेकिन देखिए आप एक चीज़ नोटिस करो, मार्केट ऊपर जा रही है लेकिन स्लो एंड स्टडी ऊपर जा रही है, स्लो एंड स्टडी ऊपर, तकरीबन 1000 पॉइंट मार्केट ऊपर जा चुकी है, लेकिन कई दिन में ऊपर गई है, तो बहुत स्लो मोमेंटम है। जैसे आज 222 चढ़ी, कल 220 चढ़ी, परसों 110 चढ़ी, इस तरीके से ऊपर जा रही है। तो जिनकी यहाँ पे पोजीशन है होल्ड है दोस्तों, वो प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। इसलिए ऊपर की तरफ अब गैप ओपन होती है तो टारगेट थोड़ा सा कम रखें। अगर गैप ओपन होने के बाद ऐसे नेगेटिव कैंडल बन जाती है, इस टाइप की कोई नेगेटिव कैंडल बनी, फिर दिन का लो क्रॉस किया, प्राइस एक्शन बनाया या फिर टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट ब्रेकडाउन दिया, तो हम पुट साइड जाएंगे। वन इस टू टू हमारा टारगेट होगा, 50-60 पॉइंट का एसएल रहेगा। पहला टारगेट जो ये सपोर्ट का काम करेगा, फिर जो ये लेवल है 39,500 के आसपास का, क्योंकि एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है, तो सपोर्ट का काम करेगा।
अगर मान लीजिए बैंक निफ़्टी दोस्तों गैप डाउन ओपन हो जाती, सीधा इसके नीचे ओपन हो जाती, इस किसी रेंज में, इस मूविंग एवरेज के नीचे या फिर इस किसी रेंज में अगर गैप डाउन ओपन होती है तो भाई मार्केट रिकवरी कर सकती है। इस चीज़ को नोट करना, क्योंकि जो ये स्विंग है ये अभी तक टेस्ट नहीं हुआ है, ठीक है, ये जो स्विंग है अभी तक टेस्ट नहीं हुआ है। तो अगर इसके आसपास आई एक बुलिश गैप डाउन ओपन हुई और बुलिश कैंडल इस टाइप से बनी, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, उनतालीस दो सौ, उनतालीस तीन सौ के बीच ओपन हुई और एक बुलिश कैंडल बनी और दिन का हाई जैसे ही क्रॉस किया 10 बजे के आसपास, या फिर प्राइस एक्शन बनाई या फिर टाइम स्पेंड करके क्रॉस किया, तो हम कॉल साइड जाएंगे। 50-60 पॉइंट का एसएल रहेगा, वन टू हमारा टारगेट रहेगा। पहला टारगेट उनतालीस पाँच सौ का ही हमारा रहने वाला है। लेकिन अगर गैप डाउन ओपन होके इस स्विंग को क्रॉस कर देती है, उनतालीस दो सौ के नीचे पाँच पंद्रह मिनट की पाँच मिनट की कैंडल क्लोज कर देती है, तो हम पुट साइड जाएंगे। पचास साठ पॉइंट का एसएल रहेगा, वन इस टू हमारा टारगेट हो जाएगा। पहला टारगेट उनतालीस हज़ार का रहने वाला है, दूसरा टारगेट उनतालीस अड़तीस हज़ार आठ सौ का आपका ये वाला ये स्विंग आपका रहने वाला है। पहला स्विंग ये है, दूसरा स्विंग ये है, ये ध्यान रखना। अगर ज़्यादा गैप डाउन ओपन हो गई और इस स्विंग को तोड़ दिया तो फिर हमारा ये स्विंग पुट साइड टारगेट हो जाएगा। ये दोस्तों बैंक निफ़्टी के लेवल थे, ठीक है। और बैंक निफ़्टी में आज हमने इस मोमेंटम को बड़े अच्छे से कैप्चर किया है। एक बार मैं आपको दिखा दूं कहाँ गया टेलीग्राम पे, हाँ ये देखिए, मैंने आपको नौ बज के इकतालीस मिनट पे ही जैसे ही हमारे अकॉर्डिंग मार्केट चली बुलिश कैंडल, ये बुलिश कैंडल बनते ही मैंने आपको क्या बोला कि उनतीस उनतालीस हज़ार तीन सौ पे पेपर ट्रेड करके देखिए, नज़र बना के रखिए, इससे आपकी स्किल डेवलप होगी। 155 से 175 के बीच में थोड़ी सी नीचे आई, 165 तक आई और फिर देखिए जबरदस्त टारगेट हिट हुए भाई। ये मैं आपको दिखा दूं, 165 से 280 का टारगेट दो सौ, दो सौ नब्बे तक गई है, लेकिन मैं अपडेट यहाँ तक ही करने पाया। 115 पॉइंट हमको मिले केवल अपनी स्ट्रेटजी की वजह से, ठीक है। और फिर हमने एक ये बर्जर पेंट की भी जो कि सप्लाई एरिया में है, इसके ऊपर भी मैं आपको स्टडी करके दिखाऊंगा, अभी दिखा दूंगा इस वीडियो में। एक सप्लाई एरिया में है, इसमें भी एक अच्छा फास्ट मूव कैप्चर हुआ, लेकिन अभी मैं नहीं मानता अच्छा करेक्शन आना बाकी। आज तो ये वापस से फिर ऊपर चढ़ गया, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि नीचे जरूर आना चाहिए इसको एक सेलिंग एरिया में। तो आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा ओरिजिनल चैनल पर ज्वाइन करने के लिए। ओरिजिनल मैं इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों, अगर आप टेलीग्राम पे सर्च करोगे Market Yaatra Official, इस लोगों से, इस नाम से आपको 15 से ज़्यादा फ्रॉड चैनल मिल जाएंगे जो कि लोगों को लूट रहे हैं मेरे नाम से। भाई किसी को पैसे मत देना, मेरा कोई पेड चैनल नहीं है, मैं कोई टिप्स एडवाइस नहीं देता हूँ, मेरा कोई प्राइम ग्रुप नहीं है। आपको छियासठ हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर मिले, अच्छे खासे हर पोस्ट पर आपको व्यूज़ मिलेंगे। जैसे तेईस हज़ार नौ सौ, अट्ठाईस हज़ार ऊपर वाली जो पोस्ट है उन पे आपको तीस तीस पैंतीस पैंतीस हज़ार व्यू मिलेंगे। वही चैनल ओरिजिनल है जिसकी पोस्ट पे व्यू है, क्योंकि हमारे बोट चैनल बोट सब्सक्राइबर नहीं, उन लोगों के सब्सक्राइबर इससे भी ज़्यादा होंगे, लेकिन बोट हैं वो उनकी पोस्ट पर व्यूज़ नहीं मिलेंगे। एक सबसे कुछ हिंदी में लिखा हुआ है, आप यहाँ पे पहचान कर सकते हो, ओरिजिनल चैनल को ही ज्वाइन कीजिए, ठीक है।
चलिए बैंक निफ़्टी के लेवल देखते हैं। निफ़्टी में भाई हमने आज पहले, मैंने आपको कल बोला था कि भाई एक बहुत ज़बरदस्त स्पेस है निफ़्टी के अंदर। कैसे? ये देखिए, ये यहाँ पे जब निफ़्टी ने क्लोजिंग दी थी तो मैंने बोला जैसे ही क्रॉस करते हैं भाई ओनली बाई साइड देखेंगे, ओनली बाई साइड देखेंगे। और देखिए यहाँ पे टच करते ही निफ़्टी ने बहुत अच्छा मोमेंटम दिया और इसलिए मैं आपको बोला था कि बैंक निफ़्टी में आज कम स्पेस था आज के लिए, और निफ़्टी में क्योंकि खुला स्पेस था, क्लोजिंग इंटरेस्टिंग थी, इस वजह से मैंने आपको सुबह ये भी बोला और पीसीआर डाटा के अनुसार भी बोला कि दोनों के रास्ते अलग-अलग हो सकते हैं और दोनों के रास्ते तकरीबन एक बजे तक अलग-अलग ही थे, अब भी अलग-अलग ही हैं भाई, नहीं तो इस कंपैरिजन में बैंक निफ़्टी को बहुत ऊपर यानी कि 500 पॉइंट तकरीबन ऊपर जाना चाहिए था, लेकिन 12-1 बजे तक तो बिल्कुल अपोजिट थे भाई दोनों, आप चेक कर सकते हो चार्ट निकाल के। अब आगे के लिए क्या हो सकता है, देखिए अगर मान लीजिए फ्लैट ओपन होती है निफ़्टी, फ्लैट ओपन हुई, दिन का ये हाई क्रॉस किया 17,970 का ऊपर क्रॉस किया, प्राइस सेक्शन बनाया 18,000 के लेवल, तो बिल्कुल छोटा सा टारगेट है ये, तो 18,050 18,080 तक मार्केट जा सकती है। अगर 18,000 से ऊपर निकल गई तो फ्लो फ्लो में, क्योंकि 18,000 पे बहुत सारे लोगों के एसएल हैं, बहुत सारे लोगों के एसएल हैं जो कि हिट होते ही बाइंग हैपनिंग हो सकती है। तो हम क्या करेंगे, इससे ऊपर जाते ही हम छोटा सा एसएल डालेंगे 20-30 पॉइंट का और वन is to target के लिए हम प्लान करेंगे, कॉल साइड हम बैठ जाएंगे। मान लीजिए गैप अप ओपन होगी, 18,000 से ऊपर हो गई ओपन और एक नेगेटिव कैंडल बनी, 10 बजे के आसपास दिन का लो क्रॉस हुआ, प्राइस एक्शन बना, 20-30 पॉइंट का दिन का हाई हम स्टॉप लॉस डालेंगे, वन is to to हमारा टारगेट हो जाएगा, हम पुट साइड बैठ जाएंगे। लेकिन अगर गैप अप ओपन नहीं होती है, ठीक है, गैप अप ओपन नहीं होती है, हल्की गैप अप ओपन होती है और बुलिश कैंडल बनती है, अगर ज़्यादा गैप अप ओपन होगी तो आपको पुट साइड सोचना है, हल्की गैप अप ओपन होती है तो आपको कॉल साइड सोचना है। जैसे ही दिन का हाई क्रॉस किया हम कॉल साइड बैठ जाएंगे, वन is to to हमारा टारगेट होगा, 20-30 पॉइंट का हमारा एसएल होगा, हम कॉल साइड बैठ जाएंगे। लेकिन टारगेट थोड़ा सा छोटा प्लान करना, क्योंकि ऊपर जाने में थोड़ी सी घबराहट होनी चाहिए आपको, क्योंकि ऑलरेडी बहुत अच्छा मोमेंटम आ चुका है, कभी भी स्ट्रेच हो गई है मार्केट, ऐसे स्ट्रेच हो गई है, कभी भी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। इस चीज़ को आप याद रखना, हो सकता है थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद प्रॉफिट बुकिंग आए, तो थोड़ा सा ऊपर की साइड संभल के ट्रेड करना। हमको पुट साइड कब सो देखना है दोस्तों, देखिए जबरदस्त बॉक्स बनाया है बैंक निफ़्टी ने, मैं आपको बॉक्स ही बना के दिखा देता हूँ, एक मिनट, अच्छा कुछ सीखने को मिलेगा आपको। ये वाला बॉक्स, बस इसको प्लान कर लीजिए भाई, ये बना लीजिए अपने चार्ट में, इस बॉक्स को बना लीजिए। मान लीजिए फ्लैट ओपन हुई, फ्लैट ओपन होने के बाद ये बॉक्स टूटता है, प्राइस एक्शन बनता है, ये लो टूटता है सत्रह हज़ार नौ सौ, नौ सौ दस का या बीस का लो टूटा, प्राइस एक्शन बना और सत्रह हज़ार नौ सौ से जैसे ही नीचे आई बीस तीस पॉइंट का एसएल रहेगा, वन is to to आपका टारगेट हो जाएगा, आप पुट साइड बैठ सकते हो, ठीक है। अगर गैप डाउन ओपन होगी, सीधा इसकी सी पचास की मूविंग एवरेज के आसपास गैप डाउन ओपन होगी, तो भाई थोड़ा सा बुलिश कैंडल अगर बन गई, ऐसे बुलिश कैंडल बन गई और दिन का हाई क्रॉस किया, प्राइस एक्शन बनाया, तो आप कॉल साइड जाएंगे। वन इस टू टारगेट होगा, बीस तीस पॉइंट का एसएल रहेगा। पहला टारगेट सत्रह हज़ार नौ सौ पचास का रहने वाला है। लेकिन अगर गैप डाउन ओपन होने के बाद नेगेटिव कैंडल बन जाती है और पचास की मूविंग एवरेज नीचे टूट जाती है तो पुट साइड बैठेंगे, बीस तीस पॉइंट का एसएल डालेंगे, वन इस टू टू हमारा टारगेट होगा। पहला टारगेट दोस्तों हमारा यही रहने वाला है जो कि कल का हाई था, ये हमारा यानी कि सत्रह हज़ार आठ सौ पचास के आसपास हमारा पहला टारगेट होने वाला है निफ्टी में। अगर इसके नीचे ब्रेक हुआ तो फिर हमारा सत्रह हज़ार सात सौ पचहत्तर का टारगेट होगा, जो कि ये स्विंग है। ठीक है, पहला ये स्विंग हो गया, दूसरा ये स्विंग हो गया। ये दोस्तों निफ्टी के लेवल थे। ठीक है, अगर फ्लैट ओपन हो गया, इससे नीचे निकलती है तो हम पुट साइड जाएंगे। और कल हो सकता है मार्केट हल्की सी प्रॉफिट बुकिंग, क्या पता कल आ जाए, नहीं तो क्या पता परसों आ जाए। लेकिन मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, कम से कम तीन सौ चार सौ पॉइंट की तो आनी चाहिए, बैंक निफ्टी में सात सौ आठ सौ पॉइंट की आनी चाहिए। लेकिन भाई मार्केट है, शेयर मार्केट है, कुछ भी नहीं बोल सकते, कुछ भी हो सकता है यहाँ पे, इसलिए इसमें सौ परसेंट एक्यूरेसी किसी की भी नहीं होती है। अब आती है बर्जर पेंट की बात। भाई मैं आपको एक बार आज की स्टडी का लॉजिक बता देता हूँ क्या है। इसको मैं एक बार मंथली देखिए मैंने मार्किंग करके रखी, देख रहे हो, ये टोटली सेलिंग एरिया में है भाई। क्या है? टोटली सेलिंग एरिया में है। एक मिनट मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। अगर आप देखोगे तो यहीं से लास्ट टाइम गिरावट आई थी, तो हाई चांस है इस एरिया में थोड़ा सा रिटेस्ट करने के लिए आ जाए। इस वजह से हम पुट में बैठे, तो पुट में बैठते ही एक बार नीचे आया था, लेकिन वापस से बाइंग हैपनिंग हो गई। हो सकता है थोड़ा सा रेस्ट लेके, क्योंकि ये महीने की कैंडल है, तो अगर इसको आप दिन की कैंडल करोगे तो आपको दिखेगा कि यहीं से देखिए डाउन साइड मोमेंटम शुरू हुआ था, इसी किसी रेंज में रेसिस्टेंस के आसपास है। तो अगर डाउन साइड आया तो छह सौ अस्सी तक नीचे आ सकता है। ठीक है, तो छह सौ नब्बे का पचानवे का शायद हमारा स्टडी, लेकिन टारगेट तो हिट हो चुका है, लेकिन मैं उस पर वॉच करके बैठा हूँ अभी तक। ये स्टडी का लॉजिक था बर्जर पेंट का। तो कैसी लगी दोस्तों आपको वीडियो, एक प्यारा सा कमेंट करके जरूर बताएं, लाइक जरूर करें। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो को चैनल नीचे जो लाल में सब्सक्राइब उसके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में घंटे के निशान को जरूर दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। वीडियो को शेयर जरूर करें दोस्तों, ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक ये वीडियो आसानी से पहुंच जाए। कमेंट करते हो तो मेरे में ना हौसला बढ़ता है नई नई वीडियो लेकर आने के लिए। तो thanks for watching दोस्तों, मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखें, खुश रहें, जय हिंद।